बहुत ही कम टाइम बचा है मारुति Swift Facelift को लॉन्च होने में। सुनने में आ रहा है कि गाड़ी का काम जो है वो ज़ोरों शोरों से चल रहा है और बहुत ही जल्द गाड़ी जो है वो लॉन्च हो सकती है। क्या कुछ गाड़ी के प्राइस होंगे और क्या क्या गाड़ी के अंदर नए नए फीचर्स आने वाले हैं, पूरी डिटेल से आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। चलिए शुरू करते हैं।
बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट के लुक्स की। तो भाई फ्रंट से इस बार आप लोगों को सबसे पहले तो बोनट जो है वो गाड़ी का पहले के मुकाबले बड़ा देखने को मिलने वाला है। और भाई बता देता हूँ कि इस बार गाड़ी की जो हेडलाइट्स हैं बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन हेडलाइट का देखने को मिलेगा। साथ ही साथ डीआरएल जो है वो गाड़ी के बहुत ही बढ़िया देखने को मिलने वाले हैं। तो भाई जो मेरे भाई गाड़ी लेने के बाद आफ्टर मार्केट से काम करवाया करते थे, तो भाई मेरे को नहीं लगता कि ये गाड़ी लेने के बाद आप लोगों को आफ्टर मार्केट जाने की भी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि भाई आप लोगों को इस बार बहुत सारे चेंजेस गाड़ी के अंदर देखने को मिलेंगे। ग्रिल्स की बात करें तो ग्रिल्स का डिज़ाइन जो है वो भी चेंज देखने को मिलेगा। भाई बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन रखा गया है ग्रिल्स का। और भाई साथ ही साथ फॉग लैंप आप लोगों को एलईडी के अंदर देखने को मिलेंगे। टॉप एंड वेरिएंट के अंदर हो सकता है बेस मॉडल में ना आए फॉग लैंप्स। और भाई फ्रंट स्किड प्लेट जो है वो आप लोगों को सिल्वर देखने को मिलेगी। तो भाई फ्रंट से गाड़ी का जो लुक है बहुत ही बढ़िया देखने को मिलने वाला है। भाई बता देता हूँ कि इस बार गाड़ी के जो टायर्स का जो साइज़ है उसमें चेंजेस किया गया है। जी हाँ गाइस, गाड़ी के टायर्स में चेंजेस होंगे। पहले आप लोगों ने देखा होगा कि छोटे छोटे टायर्स आया करते थे, पतले पतले, बट इस बार टायर का जो साइज़ है वो थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है और थोड़े से चौड़े टायर का साइज़ जो है वो कर दिया गया है। तो भाई आप लोगों को इस बार गाड़ी का जो डिज़ाइन है टोटली कहें तो भाई बहुत ही प्यारा मिलने वाला है। ग्राउंड क्लियरेंस गाड़ी की 180 रहे, 80 एम एम की रहने वाली है। और भाई साथ ही साथ आप लोग वीडियो में ध्यान से देख सकते हैं कि इस बार डोर जो है वो रियर डोर जो गाड़ी का है, आप लोगों को पहले हैंडल जो है रियर डोर का हैंडल ऊपर की तरफ देखने को मिलता था, बट इस बार जो गाड़ी लॉन्च होएगी facelift Maruti Swift facelift, तो उसके अंदर आप लोगों को हैंडल जो है वो सेम ही देखने को मिलने वाला है। जैसे कि फ्रंट गेट के हैंडल्स हैं, सेम वही हैंडल जो है वो भी रियर के हैंडल में भी देखने को मिलेंगे। और भाई साथ ही साथ सुनने में आ रहा है कि इस बार गाड़ी के अंदर 360 डिग्री व्यू भी देखने को मिलेगा। और भाई साथ ही साथ हो सकता है, कंफर्म नहीं है, बता देता हूँ कि सनरूफ जो है वो गाड़ी के अंदर देखने को मिल सकती है। भाई देखो आजकल छोटी-छोटी गाड़ी के अंदर भी सनरूफ आ रही है, तो भाई हो सकता है कि मारुति Swift Facelift के अंदर भी सनरूफ जो है वो देखने को मिल सकती है। बात करें गाड़ी के रियर की तरफ से तो भाई रियर में आप लोग देख सकते हैं कि गाड़ी की लेंथ तो सेम ही है, बट विड्थ में थोड़ा सा काम किया गया है। तो भाई गाड़ी की विड्थ आप लोगों को थोड़ी सी चौड़ी देखने को मिलेगी पहले के मुकाबले। और भाई इस बार कनेक्टेड टेल लैम्प जो है वो हो सकता है कि गाड़ी के अंदर देखने को मिलेगी। भाई देखो कंफर्म नहीं है, वीडियो में देख के तो लग रहा है कि कंफर्म नहीं है, नॉर्मल टेल लैम्प्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जैसे पहले देखने को मिलते थे। बस डिज़ाइन जो है वो गाड़ी का चेंज देखने को मिलेगा टेल लैम्प्स का। भाई देखो कनेक्टेड टेल लैम्प्स कंफर्म नहीं है, क्योंकि भाई आजकल वैसे तो छोटी छोटी गाड़ियों में आ ही रहे हैं, तो भाई हो सकता है कि Swift Facelift के अंदर भी कनेक्टेड टेल लैम्प जो है वो देखने को मिल जाए। भाई बता देता हूँ कि शार्क फिन एंटीना गाड़ी के अंदर मिलेगा ही टॉप एंड वेरिएंट के अंदर। चार पार्किंग सेंसर्स आप लोगों को बम्पर की तरफ देखने को मिलेंगे। एक फीचर सुनने में आया है कि गाड़ी के अंदर देखने को मिल सकता है, वो है एडास का फीचर। जी हाँ गाइस, कंफर्म नहीं है कि गाड़ी के अंदर एडास आएगा। बाकी अगर गाड़ी के अंदर एडास आता है तो भाई गाड़ी का जो प्राइस है वो थोड़ा सा तो बढ़ेगा ही, और साथ ही साथ ये मारुति की पहली ऐसी गाड़ी हो जाएगी जिसके अंदर एडास फीचर जो है वो आ रहा है। क्योंकि भाई आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि अभी तक ज़्यादातर सभी कंपनियों ने अपनी अपनी गाड़ियों में एडास जो है वो आ चुका है। तो भाई सुनने में आ रहा है कि मारुति भी अब अपनी पहली कार में यानी कि मारुति Swift Facelift के अंदर एडास जो है वो फीचर ला रही है। तो भाई बता देते हैं कि अगर गाड़ी के अंदर एडास आता है तो भाई बहुत सारे फीचर्स भी गाड़ी के अंदर आ सकते हैं। सुनने में आ रहा है कि गाड़ी के अंदर इस बार आप लोगों को न्यू डैशबोर्ड देखने को मिलेगा, साथ ही साथ बहुत ही प्यारी सीट जो है वो देखने को मिलेंगी। सुनने में आ रहा है कि फ्रंट की दो सीट जो है वो वेंटिलेटेड सीट्स देखने को मिल सकती हैं। और भाई साथ ही साथ गाड़ी के अंदर छः एयरबैग्स देखने को मिल सकते हैं। भाई देखो एक टाइम था जब मारुति अपनी बिल्ड क्वालिटी बढ़िया नहीं रखा करती थी, बट अब धीरे धीरे मारुति अपनी बिल्ड क्वालिटी जो है वो सुधार रही है।
अब बात आती है गाड़ी की लॉन्च डेट की, तो भाई बता देता हूँ कि वैसे तो कंफर्म नहीं है कि गाड़ी कब लॉन्च होगी, बाकी उम्मीद की जा रही है कि गाड़ी जो है वो अप्रैल के लास्ट मंथ तक लॉन्च हो सकती है। जी हाँ गाइस, क्योंकि इस महीने आप लोगों ने देखा होगा कि महिंद्रा की X U V three X O launch होनी है, तो हो सकता है इसी गाड़ी के आसपास मारुति भी अपनी Swift Facelift भी लॉन्च कर सकती है। तो भाई बता देता हूँ कि गाड़ी का जो एक्स शोरूम प्राइस जो है वो कंफर्म नहीं है। सुनने में आ रहा है कि गाड़ी का जो प्राइस है जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ उसी के आसपास गाड़ी जो है वो देखने को मिल सकती है। तो भाई गाड़ी का बेस मॉडल का जो प्राइस है वो छः लाख नब्बे हज़ार रुपये से गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी और टॉप एंड वेरिएंट जो है वो आप लोगों को तेरह लाख रुपए तक का देखने को मिल सकता है। तो भाई ये प्राइस जो मैंने बताया है कंफर्म नहीं है, कंफर्म तभी होंगे जब गाड़ी लॉन्च होगी और भाई गाड़ी को लॉन्च होने में टाइम है। तो अगर आप लोग अभी स्विफ्ट जो चल रही है वो लेने की सोच रहे हो तो भाई कुछ टाइम होल्ड कर लीजिए, आप लोगों को मारुति Swift Facelift जो है बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, ये तो कंफर्म है। बात करते हैं गाड़ी के इंजन्स के बारे में, तो भाई बता देते हैं कि डीजल इंजन तो मारुति ने बनाने बंद कर दिए हैं। तो भाई आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि कुछ टाइम से मारुति अपनी गाड़ियों में डीजल इंजन देना बंद कर दिए हैं। तो भाई हो सकता है कि पेट्रोल इंजन के अंदर आप लोगों को एक न्यू इंजन देखने को मिल सकता है, वो है टर्बो इंजन। जी हाँ गाइस 1.2 लीटर टर्बो इंजन गाड़ी के अंदर देखने को मिल सकता है। हाइब्रिड इंजन के साथ भी गाड़ी आएगी और सीएनजी के अंदर तो पहले भी आती थी और अभी भी मारुति Swift Facelift जो है वो सीएनजी के अंदर भी लॉन्च हुई। तो भाई बात करते हैं गाड़ी के माइलेज के बारे में। तो भाई माइलेज जो है वो गाड़ी का बहुत ही प्यारा है, नो डाउट। बस आप लोगों को टर्बो इंजन के अंदर जो माइलेज है वो थोड़ी सी कम देखने को मिल सकती है। तो भाई वीडियो करते हैं यहीं एंड। अगर आप लोगों के मारुति Swift Facelift से रिलेटेड कोई और भी डाउट्स हैं तो आप लोग अपने डाउट्स कमेंट में जाके बता सकते हैं। हम आप लोगों के सारे डाउट्स नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर देंगे। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कॉमेंट करना, हमारे चैनल Anil Singh को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।